कि अंजी बेटा लेटर स्टार्ट विद दर कोशन नंबर फोर्थ बेटा मैंने कहा था कि हम इस पर डिसकुर्शन करेंगे पहले तो कोशन को देखती हैं दूबारा से की कोशन क्या था अब उसने का है इस तर डिफ्रेंट पर मोटेशन अप अल देलेटर्स आफ द वर्ट चुगे एक्जामीनेशन एक्जामीनेशन अचले ने विटा आप लिस्टेट अविने डिक्षिनरी हा मैनी वर्ट आप देर इन दिस लिस्ट अगर वो कह रहे है कि मैं ग्जामीनेशन को को लेके डिफरेंट बड़्स बनाओ और डिक्शनरी में रेंज करूं तो उसने कहा कि हाओ मैनी वर्ड्स आप दियर इंडिस लेश्ट बिफोर दफ फर्स्ट वर्ड स्टार्टिंग विदी वो कहता अगर यह से वर्ड्स जो स्टार्ट करने से पहले जितने भी वर्ड्स है वह मुझे बताने सका मतलब अगर मैं से स्टार्ट होने वाले अगर मैं वर्ड्स देखो तो वो किसकी होते हैं यह दे उसके बाद यह से नहीं है डिक़ो ऑँ मार मैं देखो एक चला गया क्योंकि एसे फिक्स कर दिया मैंने नाव हाव मैनी जो है अलफाबेट साव लेफ्ट हीर वान टू त्री फोर फाइट सेवन एट नाइन टेन टेन फैक्टोरियल डिवाइड वाई मेरे पास क्या है रेपिटीशन है अब एक कोई रेपिटीशन नहीं होगी क्यो हां बच्चे गलती करते हैं ओके एक भार एक सेक बार एक बार है एक बार है एम मेक बार है आई आई दो बार है एन तो और तो कोई नहीं डिससमाय अंसर सॉल वेट एन गेट यारांस पुटेशन है पेलिए आनजी बेटा देखो मैने आपको कहा ए ए मैने एक फिक्स कर दि अब तो मैं इसको लेए निरी मैं 11 तोड़ा रेंज कर रही हूं मैं कितने अरेंज कर रही हूं 10 तो इसका मतलब वो तो आएगा ही नि मेरे पास हां जी विटा हां जी हमें विटा जब दिया होता है ना जब तक यह ना मेंशन किया हो कि 2 लेने है एक टाइम के 3 लेने है के 4 लेने है तो इसका मतलब हमें सारे के सारे जितने अलफाबेट्स हैं वो सारे के सारे यूज करने है यह बेटा उसने जो कहा इफ ओल लेटर्स ऑफ द वर्ड आर अरेंज इस अंडर्सूड मीन सब को यूज करना है मुझी ओके यह बेटा सब को कोशन फूर्थ क्लियर हो गया नाव लेट अस तार्ट विद अबर फेक्त बेटा अब इसमें क्या दिया हुए हैं हाँ मैनी सिक्सलेट डिजिट्स नंबर कैंडी फॉर्म मेरे पास तो गया है हाँ मैनी सिक्स डिजिट नंबर थैंडी फॉर्म गडिजट जीरो वान त्री फाइब सेवन नाइन विचा डिविजीबल बाइट टैन और डिजिट इस रपीटिट अब उसने का है मुझे अगर डिविजीबल बाइट एंगे अजी अगलती ना लहां लिक्ताब परमजीत ना रूपा मैं दी लगा पर चलो बड़ा प्लीज आप टुमेट शिक्स डिजिट नंबर फिक्स कर दिया शिक्स डिजिट बनाने है इप टीस टूबी डिविजीबल बैक टैन वेरी गुड़ टाट मीज यहां पर जीरो क्या हो गया फिक्स हाओ मैनी अर लफ्ट हाओ मैनी नंबर्स अर दियर बाट मींस क्या करेंगे फाइव एक्टोरियल बस कोई रैपिटीशन नहीं कोई कुछ नहीं इसको फाइव फाइव भी लिख सकते हो आप वही बात है फाइव पीफाइव का मतलभी क्या है फाइव फैक्टोरी ओके चले अगले कोशन पे चलिए नेक्स्ट कोशन बेटा मेरे पास जोगे नहीं सेख्ड हिएग सब्सक्राइव बेट लगवर्ब यह सब्सक्राइब को सब्सक्राइब नवी मेरे पास My justement अवेलेबल है ट्वन्टी वन कॉंसोनेंट्स अवेलेबल है क्या करें ऐसे नहीं जो स्वेस्ट और राइन तैल में हरी अप और एक प्लकित श्जेंञ्ट फाइव पी टू एयँड ट्वंटी वनपी टू इसका मतलब पुलकित के अकॉर्डिंग्ली मैने वावल्स वावल्स को अरेंज कर दिया फिल गाया मतलब अरेंज किया उधर से 21C में से मेरे पास जो गए 21C टू कर दिया मतलब Consonant Consonant को Range कर दिया बीच में क्या पहला वर्ड अलफाबैट वोड और दूसरा Consonant नहीं आ सकता सब्सक्राइब कि आप Consonant को इक टे को को फ़यों को इक टे को मैंने यह का दाट मीज कि पहले सेलेक्षन करते हैं मैंने आगे भी बताया था मैंने टीम बनानी है मैं चाहती हूं मैं दो गर्ल्स थीन बॉयस को सेलेक्ट करों और बात में इनका पेपर दिल्वान है तो यह तो नहीं है कि गर्ल्स का सकता है न कोई मैंने फिक्सेशन नहीं की तो दाट मीज ऐसे कोशन में पहले सेलेक्शन करते हैं मतला मुझे फाइव सी टू इन्टू ट्वंटी वान सी टू इन्टू कितनों की सेलेक्शन की फॉर की तो फॉर फैक्टोरियल क्योंकि फॉर पी फॉर हां जी अंडर सुड है ट्वंटी वान नहीं है ठीक है जी क्लियर हो गया सबको क्यों ऐसा किया चलिए अब नेक्स पे अटेंशन एर गुर्जोद अजी नेक्स बेटा इन एक्जामीनेशन अब कोशन पेपर कंसिस्ट आप ट्वेल मेरे पास हो गए कोशन दिवाइड इन टू पार्ट अब दरा ध्यान से देखना बेटा कोशन नमबर जो गया है सेवें वाट इस रिटन देर इन दो कोशन नमबर सेवें इन गुम्टर टू मुट्क शब्र टू न प्टो टूंट ये व timeline कोशन अगुट्यम and part 2 contains 7 questions a student is required to attempt 8 question in all selecting at least 3 from each part in how many ways can a student select the question उसने का कि student को 8 questions attempt करने 8 ठीक है लेकिन डूनों सक्षन में से कम से कम 3 3 कर नहीं है नाट मीज मैं कैसे स्टार्ट करूं अगर इस में से 3 questions कर रहे हैं तो next में से कितने करेगा विटा इस में से 4 questions कर रहे हैं तो अगले में 4 from this section if he or she is selecting 5 then 3 question is he or she is able to do 6 question from there why not because सबसे बड़ी बात है question ही 5 है यहां और वैसे भी उसने का कि minimum 3 तो करना ही करने तो इसमें और कम हो जाता है अब मेरे पास यह cases बन गए यह case worst second third either this case happens or this case happens or this case मतब इन सब के cases को क्या करेंगे प्लस अब कोई attempt के sequence की कोई टेंच्शन नहीं ना मैंने त्री कोशिंस करने हैं चाहे मैं कोशन बन पहले करूं यह कोशन थ्री पहले करूं ड़सन मैटर मैंटर नहीं कर रहा तो दाट मीज मेरे माइंड में क्या आया क्या यूज और खरूंगी combination, अब मैं कैसे करूंगी, I am having, देखिए, 5C3 into 7C5 plus 4C, sorry, 5C4 into 7C4 plus 5C5 into 7C3, सब को आड़ करोगे, यू विल गेट यू रांसर, एनी डाउट, एनी तिंग कम्स इन यर माइन, यार फ्री तो आस मी बिटा, जल्दी बोली, चलें हांगे, ओके चलिए, नेक्स पॉर्शन, मेरे पास होगे, डाट इस कॉर्शन नम्बर एथ, ओके जी, कॉर्शन नम्बर ए इस, now, what is written here in question number 8, determine the number of 5 card combination, हमें 5 card combination बनाना है, out of 52 cards, if each selection of 5 cards have exactly 1 king, मेरे पास जोगे, out of 52 cards, I have to select 5, but they specify, एक card जोगे न, वो क्या होना चाहिए, king का होना चाहिए, यानि जो 5 select करने थे, अब वो कितने रह गे, 4, अच्छा, मैंने सबसे पहले king select करते हैं, king के कितने cards होते हैं, 4, I have to select 1, at a time, selection करनी है न, into, साथ में ही मिरको बाकी 4 cards भी सिलेक्टर ने, ये हो गया 4, but out of how many, very, very good, okay, बात समय जाई, सब को बेटा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, clear to everyone, online students, चले बेटा आगे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, चलिए, next, बेटा, मेरे पास होगे, कोई नमब नाइए, कोई नमब नाइए, कोई नमब नाइए, हांजी, it is required to send five men and four women in a row, मेरे पास होगे, हमें, five women, five men, sorry, and four women को, sitting plan देने, okay, in a row, so that, women occupy, women जुगे, that occupy even place, how many such arrangements are possible, इतना मुझे पता लग गया, कि women को मेने even number ही देने, अब बेटा सबसे बड़ी बात, total कितने persons को arrange करने, that means I am having nine places with me, okay, but women will occupy only even, वो अड़ में नी बाठ सकती, अगर मैं देखू, one, two, three, four, four ही even place है, four women's है, four ही प्लेस है, हना, तो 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 अब यहाँ, पर मूटीशन क्यों लगाई, अरेंजमेंट है, मैं यहाँ बैटू, मैं यहाँ बैटू, दोनो और इंग्मेंट्स डिफरेंट है, तो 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 मेरे पास, one, two, three, four, five, मेरे पास तो है, five मैंने, five places है, five p five, अभी अहाँ लग लेना है, यहाँ एकठे नहीं ले सकते हैं, क्यूंकि अगर आप इकठे लेते हो, आप एकठे लेते हो, मैं यहाँ पर ऐसे करते हैं, कि मैंने, सेलेक्शन की, आप जब अगे बनाओगे, nine factorial, अब nine factorial बनाओगे, तो that means, दो women भी कठे आ सकती है, दो men भी कठे आ रहे हैं, मतलब ज़रूरी तो नहीं है, कि women even places में ही हूँ, नहीं possibility ना इस case में, क्यूंकि आपने तो इकठे कर दी, तो ऐसे possible, नहीं है यहाँ, this is the only way to do this question, ओक बेटा, चलियर कि ऐसा कि हुआ, पका जी, चलिये, नेक्स बेटा, मेरे पास तो गे, नेक्स पॉशन नबर तेंट, पॉशन नबर तेंट, हाझी, फॉशन नबर तेंट, 25 students, मेरे पास जो है, अगर 25 students है, हाँ जी, 10 आट तो बी चूजन, मुझे जो है, 10 चूज करने है, फॉरेन पार्टी, ठीक है, तेंट आर थ्री स्टूजन, वो डिसाइड दाट, अगर जाएंगे, तो तीनों ही कट्थे जाएंगे, और नन अफ दीज, जो है, नन अफ देम, विल जाएंगे, या तो कोई भी नहीं जाएगा, अगर जाएंगे तो, तीनों ही जाएंगे, अगर मुझे टेन बच्चों को सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर मुझे टेन बच्चों की, टेन स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करना है, फर दाट पार्टी, ओके, अब देखो, तीन, पहले तो हम बात करें, केस वन, केस टू, जो पार्टी बनानी है, ठीक है, अब अगर मैंने पार्टी बनानी है, तो यहाँ पर, फ्री आफ देम, विल गो, अगर जाते हैं, या उस पार्टी में इंक्लिूड होते हैं, मतलब एक कुलेक्शन, टीम बनाने के लिए, अब जड़ा देखो, टैन में से, थ्री तो चलेगे, कितनों की सेलेक्शन गरनी, सेवन की, ट्वंटी फाइव में से, थ्री अल्ड़ी कम हो गए, कितने रह गए, यानि ट्वंटी टू, सी, कितने रहे गए थे हैं, सेवन, पहला केस, ओके, या, यह भी हो सकता है, थ्री आफ देम, विल, नॉट जॉइन दाट पार्टी, अगर नहीं जॉइन करते, अब अगर जॉइन नहीं करते, सेलेक्शन मुझे टैन की, टैन की करनी है, लेकिन टोटल में से तो थ्री कम हो है, ट्वंटी टू, सी, टैन, दोनों केसी को क्या करेंगे, एड करेंगे, ओके जी, क्लियर बेटा, अगर नहीं तो आपका वो कोशन आपके अंदर ही रह जाएगा, और वो प्रॉब्लम ही चलता रहता आगया, क्लियर है सब को, चले बेटा आगे, चलिये, नेक्स बेटा आगे, इन हाव मैनी वेस, अब सभी बच्चे खुद करेंगे, आप सभी बच्चे कुद करेंगे, जल्धी, वे प्स झाल में सकती तो जलब यूजबी देख अज़ी ब फस्ट बीफास वेटा बीफास वेटा बीफास वेटा चेक कीजिए ओके जी ओके हां जी हां जी हां जी मैंने टू ही देख लिए बिल्कुल जी ठीक है जी सबको समझ आया कैसे किया कौन एक्स्प्लेइन कर सकता है मुझे बिल्कुल सारे एसका एक ग्रूप बना लिया देखो मैंने एस छोड़ दिये बाकी कितने लेटर्स रह गे थे नाइन और एक एसका ग्रूप टैन हो गए टैन के टैन को क्या किया अरेंज किया डिवाइड़ वाइज रेपिटीशन में आ रहे ठीक है ए तीन बार था आई दो बार था एंड दो बार था लगा दिया उतने डिवाइड कर दिया इंटू जो एस अरेंज किये उनको भी तो इकटा किया उनका अपस में रेंज हो सकता है बड़ सारे के सारे के है रिपीट है इसलिए वो वन वे भी लिख सकते आप इंटू वान भी लिख सकते और तो फिर वो आपको भूल जाते हैं साथ में लगा ओके जी क्लियर टू एवरीवन चल कोई बात नहीं डैसे मैं कहते हूं करो करो मैं तभी कहने हूं तभी दिमाग में नहीं आएगा ताट्स वाइगा आप इतनी लाइन लिख सकते हो since the S are same so only one way you have to write okay G clear